Hello friends, मैं हूं आपका दोस्त वत्सल और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल variety videos. क्या आपने कभी सोचा है कि अगर आपका फ़ोन कहीं पर मिसप्लेस हो जाए या खो जाए तो आप उसको कैसे ढूंढ सकते हैं? या फिर कभी आपने सोचा है कि अगर इस तरह से आपका फ़ोन कहीं पे खो जाए या मिसप्लेस हो जाए तो उसके अंदर का जो आपका डेटा है उसका कोई मिसयूज़ कर सकता है या फिर वो गलत हाथों में जा सकता है? मैं आपको इस वीडियो में दिखाऊंगा कि आप अपने फ़ोन को किस तरह से Locate कर सकते हैं या फिर उसके अंदर के डेटा को आप किस तरह से रिमोटली वाइप मतलब कि डिलीट कर सकते हैं। तो अगर आपने ये मेरा चैनल variety videos अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो रेड सब्सक्राइब बटन को प्रेस कीजिए और मेरे साथ जुड़िए और मेरे इस तरह के अच्छे और वैरायटी ऑफ वीडियोस को देखते रहिए। तो सबसे पहले अपने वेब ब्राउज़र में जाइए और वहाँ सर्च कीजिए google डिवाइस मैनेजर। उसके बाद इस लिंक को ओपन कीजिए। अब google आपकी फ़ोन की लोकेशन को ट्रैक करेगा और जैसे ही लोकेशन ट्रेस हो जाता है वो यहाँ पर डिस्प्ले करेगा। जैसे कि यहाँ पर दिखा रहा है सूरत गुजरात इंडिया, जो कि इसी जगह पर अभी मेरा फ़ोन लोकेटेड है। और यहाँ पर आप मैप में भी देख सकते हैं कि कहाँ पर है मेरा फ़ोन अभी लोकेटेड। सो अगर आपका फ़ोन कहीं पर गुम हो गया है तो इस तरह से आप अपने फ़ोन को ट्रैक और ट्रेस कर सकते हैं। अभी यहाँ पर हमको तीन ऑप्शन दिखाई दे रहे हैं, Ring, Lock और इरेज। अगर आपका फ़ोन कहीं नज़दीक में ही मिसप्लेस हो गया है तो आप इस रिंग ऑप्शन का यूज़ कर सकते हैं, जहाँ पर रिंग सिलेक्ट करते ही आपके फ़ोन में पाँच मिनट तक फुल वॉल्यूम पे आपका रिंगटोन बजेगा। तो अभी इस वक्त आप स्क्रीन पर देख सकते हैं कि मेरे मोबाइल में रिंगटोन बज रहा है। अभी हम हमारे पास जो दूसरा फीचर है लॉक, उसको हम टेस्ट करेंगे। तो इस फीचर से आप अपने पास अगर आपका फ़ोन नहीं है तो दूर बैठे बैठे रिमोटली भी आपके फ़ोन में लॉक लगा सकते हैं। तो यहाँ पर जो भी आपको इन्फॉर्मेशन डालनी है वो डिटेल्स आप डालिए और फिर लॉक बटन को प्रेस कीजिए। तो अभी आप इस वीडियो में देख सकते हैं स्क्रीन पे कि मेरे मोबाइल में लॉक लग गया है और अभी इसको अनलॉक करने के लिए पासवर्ड डालना ज़रूरी है। तो यहाँ पर हमको वही पासवर्ड डालना पड़ेगा जो हमने मोबाइल को लॉक करते वक्त फीड किया था। सो एंड्रॉयड डिवाइस मैनेजर में हमने जो पासवर्ड डाला था उसको डाले बिना हम फ़ोन को अनलॉक नहीं कर सकते हैं।
तो जितनी भी बार आपका स्क्रीन ऑफ होगा तो फिर से फ़ोन को ऑन करने के लिए आपको फिर से पासवर्ड डालना पड़ेगा। अभी मैं आपको दिखाऊंगा कि इस पासवर्ड को आप अपने फ़ोन में से कैसे रिमूव कर सकते हैं। इसके लिए सबसे पहले आपके फ़ोन के सेटिंग्स में जाइए, उसके बाद लॉक स्क्रीन में जाइए और फिर स्क्रीन लॉक में जाइए। यहाँ पर आपको अपना एंड्रॉयड डिवाइस मैनेजर में डाला हुआ पासवर्ड डालना पड़ेगा। उसके बाद आप यहाँ पर नन सिलेक्ट कर सकते हैं और उसके बाद यस रिमूव सिलेक्ट कीजिए। तो इस तरह से आपके फ़ोन में से लॉक प्रोटेक्शन रिमूव हो जाएगा। अभी हम टेस्ट करेंगे इरेज फीचर, जिसको हम रिमोट वाइप भी कह सकते हैं। इसकी मदद से हम अपने फ़ोन का डेटा बिना फ़ोन को टच किए दूर पर कहीं बैठे हुए भी इरेज कर सकते हैं। यहाँ पर इरेज सिलेक्ट करने पर आपका फ़ोन है वो फैक्ट्री रीसेट हो जाएगा और फ़ोन का इंटरनल मेमोरी और मेमोरी कार्ड दोनों पूरा का पूरा इरेज हो जाएगा। तो यहाँ पर मैं आपको पहले अपने फ़ोन में दिखा देता हूँ कि मेरे फ़ोन की इंटरनल मेमोरी और एक्सटर्नल मेमोरी यानी कि एस डी कार्ड में डेटा है, यहाँ पर आप देख सकते हैं, जिसको हम पूरा का पूरा इरेज कर देंगे रिमोटली। अभी इरेज सिलेक्ट करने पर एंड्रॉयड डिवाइस मैनेजर एक कमांड भेज देगा आपके फ़ोन पर, जिससे कि फैक्ट्री रीसेट का प्रोसेस शुरू हो जाएगा अपने आप। तो अभी आप मेरे यहाँ पर फ़ोन की स्क्रीन पर देख सकते हैं कि अपने आप फ़ोन रिस्टार्ट हुआ है और ये फॉर्मेटिंग मतलब कि फैक्ट्री रीसेट का प्रोसेस अपने आप शुरू हो चुका है। यहाँ पर मैं कोई भी बटन या कुछ भी प्रेस नहीं कर रहा हूँ, सारी प्रोसेस अपने आप हो रही है। यहाँ पर मैंने अपने फ़ोन में T W R P recovery डाली हुई है, इसलिए ये फ़ोन अभी T W R P recovery में बूट हुआ है और वहाँ से फैक्ट्री रीसेट हो रहा है। तो ये एक बहुत ही यूज़फुल फीचर है जिसके लिए आपको कोई भी एप्लीकेशन भी डालने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। और अगर आपका फ़ोन कहीं पर खो गया है या चोरी हो गया है और आप चाहते हैं कि उसके अंदर कुछ सेंसिटिव डेटा है जो किसी और के हाथ में न लगे, तो इस फीचर का यूज़ करके आप अपने फ़ोन को रिमोटली वायरलेसली कहीं पर भी फैक्ट्री रीसेट यानी कि इरेज या फॉर्मेट कर सकते हैं। अगर आपके फ़ोन में इंटरनेट कनेक्टिविटी उस वक्त नहीं है जिस वक्त आपने ये कमांड भेजा है एंड्रॉयड डिवाइस मैनेजर से, तो जब भी आपका फ़ोन इंटरनेट से कनेक्ट होगा वो जो कमांड एंड्रॉयड डिवाइस मैनेजर ने भेजा था वो फिर से एक्टिव होगा और आपका फ़ोन फॉर्मेट होना चालू हो जाएगा। लेकिन एक बार इस फीचर का यूज़ करने के बाद आप अपने फ़ोन को फिर से ट्रैक नहीं कर सकते, क्योंकि आपका जो जीमेल आईडी आपने इसमें डाला था वो भी उसके साथ रिमूव हो जाएगा और इसलिए आप अपने फ़ोन को ट्रैक या ट्रेस नहीं कर सकते। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मेरा फ़ोन फैक्ट्री रीसेट हो चुका है और अभी मैं आपको फाइल मैनेजर में जाके दिखाता हूँ कि मेरा इंटरनल मेमोरी और एस डी कार्ड दोनों को पूरा का पूरा इरेज हो चुका है और ब्लैंक हो चुका है।
यहाँ पर एंड्रॉयड डिवाइस मैनेजर वाली इस टेक्निक के कुछ ड्रॉबैक्स है जो मैंने यहाँ पर लिखे हुए हैं, वो आप पढ़ सकते हैं। तो दोस्तों, अगर आपको ये मेरा वीडियो अच्छा लगा तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिए। आप अपने सवाल या सुझाव कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। मेरे इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि आप और लोगों की भी मदद कर सकें। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए रेड सब्सक्राइब बटन को प्रेस कीजिए और मेरे साथ जुड़िए और मेरे वीडियोस को एंजॉय कीजिए। Thank you.